रास्ते पे रास्ते, तारीख पे तारीख, ये है MODI जी की असली कहानी। लीक पे लीक, लीक पे लीक, जैसे MODI जी कहते हैं ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, रास्ते पे रास्ते, रास्ते पे रास्ते। नमस्कार, मैं श्रवण कुमार, आप देख रहे हैं Janhit Awaz. मैं आज आप लोगों को एक देश के अहम मुद्दों के बारे में बातचीत करेंगे। एक तरफ पूरे देश में जो ये नीट परीक्षा को लेकर जिस तरह से स्कैम हुआ है, उसके बारे में लेकर पूरे देश के जो युवा हैं वो विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। वैसे में कुछ पार्टी के भी लोग हैं, जैसे CONGRESS पार्टी के कुछ नेता हैं, वो भी NEET एग्जाम को लेकर जिस तरह से स्कैम दिखाया गया है, जिस तरह से ग्रेस मार्क्स दिखाया गया है, उसको लेकर CONGRESS के भी प्रवक्ता, उसके नेता, उसके कार्यकर्ता सड़क पे उतरे हैं। लेकिन प्रश्न उठता है कि जिस नीट की परीक्षा में इस तरह की धांधली हुई है, ये धांधली का स्टार्टिंग कब से होता है, ये धांधली का दौर कब से शुरू होता है? तो मैं बता दूं आप लोगों को कि नीट जो एनटीए कराती है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो एनटीए को बनाने वाला CONGRESS, चलिए ठीक है, ठीक है, CONGRESS पे भी बात करेंगे। उससे पहले देश में जिस तरह से उथल-पुथल मचा है, देश में MODI सरकार है, लेकिन जो देश में अभी MODI सरकार की गवर्नमेंट है उसको लेकर बात करेंगे। जो MODI जी बड़े-बड़े वादे देते हैं, बड़े-बड़े बातें करते हैं, बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, उस देश में एक छोटा सा एग्जाम क्लियर नहीं हो पाता है सही तरीके से। लीक पे लीक, लीक पे लीक, जैसे MODI जी कहते हैं ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, रास्ते पे रास्ते, रास्ते पे रास्ते। डिजिटल INDIA बनाया है इस देश को, लेकिन एक सही तरीके से सोचिए, पूरे देश में, पूरे विश्व में ये बहबाई लूटी जाती है कि मैं भारत को डिजिटल INDIA बना दिया हूं, लेकिन उसी देश में लोग घुट घुट के मर रहे हैं पानी को लेकर। उस देश की सच्चाई है कि पानी को लेकर लोग नंगे भरंगे दौड़ रहे हैं, कहीं कुछ तो कहीं कुछ। जिस देश को डिजिटल INDIA बनाया, जिस देश का डंका पूरे विश्व में बजता है, जिस देश का प्रधानमंत्री पूरे विश्व का गुरु बना बैठा है, उस देश की स्थिति तो थोड़ा सा देखिए।
सोचिए, एक नीट में एक मामला निकल कर आता है ग्रेस मार्क्स। ग्रेस मार्क्स जो बच्चे लेट से एग्जाम सेंटर पे पहुंचते हैं उन्हें ग्रेस मार्क्स दिया जाता है। ऐसे में ही ठीक लोकतंत्र में भी हुआ है ग्रेस मार्क्स का खेला बेला। अब आप कहेंगे कैसे? मैं बता दूं, जिस तरह से नीट का एग्जाम स्कैम होता है वैसे ही लोकतंत्र का एग्जाम भी स्कैम होता है। नीट का एग्जाम एनटीए कराता है और लोकतंत्र का एग्जाम ईवीएम कराता है। जिस तरह से उसमें ग्रेस मार्क्स दिया जाता है जो बच्चे लेट से जाते हैं, ठीक उसी तरह से MODI जी को भी ग्रेस मार्क्स दिया जाता है काउंटिंग की जगह पे लाइट काट काट। आप सभी लोगों को पता है कि जब यूपी में गणना हो रही थी चार तारीख को, तो तमाम ऐसे लोकसभा जहां पे गिनती हो रही थी लोकसभा सीट की, वहां पर से ये सूचना मिल रही थी कि चार बजे पाँच बजे लाइट कट गई है। लाइट कटने का सीधा सा सार होता है कि MODI जी को उस समय ग्रेस मार्क्स दिया जा रहा था। और इसका जिम्मेवार कौन है? ग्रेस मार्क्स देने का पीछे का जिम्मेवार कौन है? नीट में जिस तरह से धांधली होती है, ग्रेस मार्क्स जो दिए जाते हैं, जो नीट एनटीए के, एनटीए जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के जो आला अधिकारी होते हैं, जो टेस्टिंग जो आला अधिकारी होते हैं, जो टीचर्स होते हैं, जो उसके एनटीए के जो कर्ता धर्ता होते हैं, वो ग्रेस मार्क्स देते हैं अपने हिसाब से। अब जिनको भी देते हो, मैं इसमें जात नहीं लाऊंगा, लेकिन ये सभी लोग जानते हैं कि ये जात प्रधान देश है हमारा। लोग झूठ मूठ का बोलते हैं कि ये कृषि प्रधान देश है, लेकिन ये जात प्रधान देश है। और मैं एक और चीज़ बता दूं, लोग कहते हैं कि जात व्यवस्था नहीं, जात कुव्यवस्था है। अपने मुद्दे पे आते हैं, किस तरह से MODI जी को ग्रेस मार्क्स मिला है। मेन स्ट्रीम मीडिया में जब से चुनाव की घोषणा होती है तभी से चलना शुरू हो जाता है कि MODI भारतीय जनता पार्टी का एक नारा आता है 400 पार, और उसे मेन स्ट्रीम मीडिया तब से चलाना स्टार्ट कर देती है, 400 पार, 400 पार, 400 पार। ऐसे में चुनाव आयोग जब आचार संहिता लागू होता है उस समय भी चुनाव आयोग चुप्पी बांधे रहता है, उसकी चुप्पी नहीं टूटती है। और जब चुनाव खत्म हो जाता है, गणना की समय आती है, तो उस समय मेन स्ट्रीम मीडिया में चलता है जो एग्जिट पोल दिखाया जाता है 300 प्लस, 370, 380, 320, तमाम ऐसी मतलब 300 प्लस के आंकड़े चलते हैं पूरे देश में मेन स्ट्रीम मीडिया में, और वही मेन धांधली का वजह बनता है। सोचिए, अगर आप 300 प्लस चलाएंगे तो इससे जो विपक्ष होगा, जो और पार्टियां होंगी बीजेपी को छोड़कर, उनका मनोबल डाउन हो जाएगा। उनको लगेगा कि अब तो भारतीय जनता पार्टी 400 पार हो चुकी है, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया पूरे देश में को कहाँ से आप जानते हैं, मीडिया के ही द्वारा, संचार के ही माध्यम से आपको पता होता है। लेकिन सोचिए लोकतंत्र की कितनी अच्छी खूबसूरती है। इस बार का चुनाव जो लोकसभा चुनाव था 2024 का, इसे किसी पक्ष ने नहीं लड़ा, किसी राजनीतिक पार्टी ने नहीं लड़ा, इसको लड़ा तो सीधा सीधा आम जनमानस, इस देश की जनता ने। अगर इस चुनाव को कोई राजनीतिक पार्टी लड़ती तो मैं 100% श्योर हूं कि इस समय भारतीय जनता पार्टी का एनडीए जो आज गठबंधन की सरकार बनी है वो सरकार नहीं रहती। अगर वो समय रहते न्यायपालिका से अपनी जाकर शिकायत दर्ज करते कि मेन स्ट्रीम मीडिया क्या कर रही है, 400 पार के नारे क्यों लगा रही हैं, उस पर एफआईआर करती, चुनाव आयोग को इस पर संज्ञान दिलाती, तो शायद ये आज दिन नहीं देखने को मिलता है। बड़ा इंटरेस्टिंग बात है, एनटीए नीट जो एक स्कैम हुआ है और ईवीएम जो लोकतंत्र स्कैम हुआ है। सोचिए, एनटीए को एनटीए को लाने वाली CONGRESS, ईवीएम को लाने वाली CONGRESS, आज जितने भी CONGRESS के नेता हैं, जितने भी कार्यकर्ता हैं, वो सारे लोग बोल रहे हैं कि एनटीए को खत्म कर देना चाहिए। लेकिन ईवीएम वही CONGRESS लाई जो लोकतंत्र का बहुत बड़ा हिस्सा होता है, लोकतंत्र जिसमें सरकार बनाने को लेकर बात हो रही है, लेकिन ईवीएम को हटाने की बात कोई भी नहीं किया। हाँ, हालांकि जो CONGRESS INDIA गठबंधन के मैनिफेस्टो में जरूर था कि अगर INDIA गठबंधन की सरकार बनती है तो ईवीएम को खत्म कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। ऐसे में एक और सवाल आता है, सोचिए जो CONGRESS के प्रवक्ता हैं वो कह रहे हैं, खुले तौर पे कह रहे हैं कि अगर बहुजन समाज पार्टी बहन कुमारी सुप्रीमो mayawati जो BSP बहुजन समाज पार्टी की लीडर हैं, सुप्रीमो हैं, अगर वो चुनाव नहीं लड़ती तो आज CONGRESS सत्ता में होती। सोचिए उनकी माइंडसेट क्या है। जो CONGRESS इस देश पर 50 साल शासन किया, उसके नेता आज ये कह रहे हैं कि अगर बहुजन समाज पार्टी चुनाव नहीं लड़ती तो आज INDIA गठबंधन CONGRESS पार्टी सत्ता में होती। मैं सवाल करता हूं, आपने इस देश में 50 साल शासन किया, अगर आप नहीं होती तो इस समय बहुजन समाज पार्टी भी एक बार तो मौका दीजिए। अगर आप किसी पार्टी, इस देश की तीसरी सबसे बड़ी राष्ट्रीय पार्टी है तो बहुजन समाज पार्टी है, और उस पार्टी को ये लोग कह रहे हैं, सोचिए इनकी विचारधारा कैसी है, ये क्या कह रहे हैं। सोचिए, कह रहे हैं कि आप चुनाव ही नहीं लड़ती। सोचिए आपके अधिकार, जो CONGRESS है ना, ये सो कोल्ड पॉइजन है। ये आज भी नहीं चाहती है कि आप चुनाव लड़ें, आप पावर सेंटर में जाएं और अपने अधिकारों की मांग कर सकें। सोचिए ये स्थिति है। CONGRESS पार्टी जो देश की सबसे बड़ी पार्टी है, उसके नेता, बड़े नेता कह रहे हैं कि अगर बहुजन समाज पार्टी चुनाव नहीं लड़ती तो आज CONGRESS सत्ता में होती। इस तरह की चीजें निकल कर आ रही हैं। लेकिन मैं उस CONGRESS पार्टी से पूछता हूं कि अगर ईवीएम, अगर आप ईवीएम लाने का क्या मतलब था, आप क्या सोच रहे थे कि सिर्फ जो टेक्निकल इशू लाकर हम धांधली कर रहे हैं, हम ही धांधली करते रहेंगे जीवन भर। इनकी सीधी सीधी सोच है कि जिस तरह से हमारे लोगों ने शासन व्यवस्था पर कब्जा करके चला आ रहा है, वही शासन व्यवस्था रहे। सोचिए इनकी आइडियोलॉजी क्या है। वो कह रही हैं कि बहुजन समाज पार्टी अगर चुनाव नहीं लड़ती तो आज हम सत्ता में होते हैं। उनका ये भी कहना होता ईवीएम वही लाए, ईवीएम से ईवीएम कौन लाया? CONGRESS लाई। और ईवीएम को लाने का श्रेय क्या उनका होगा?
तो ये सारी बातें हैं। आप क्या सोचते हैं, क्या सच में बहुजन समाज पार्टी को चुनाव नहीं लड़ना चाहिए था? क्या सच में ऐसे जो विचारधारा के लोग हैं, मनुवादी विचारधारा के लोग इनको कहा जाए तो कोई शक नहीं है, जो एक दूसरे को नीचा दिखाने का सिर्फ काम करते हैं। इस देश में यह हकीकत है कि लोग पानी के लिए भी संघर्ष करना पड़ा है। इस पूरे बातचीत पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। शुक्रिया।